Omega-3 आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छा है और ये बॉडी नहीं बनाती, ये आपको लेना पड़ता है। और मैं इस वीडियो के एंड में आपको बहुत सी टिप्स बताने वाला हूँ कि ये कैसे काम करता है। हमारी सेवेंटी परसेंट, सत्तर परसेंट पॉपुलेशन डेफिशिएंट है इस Omega-3 के अंदर। वालेकुम जी, मेरा नाम Dr. Harris Qureshi है और आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आया हूँ कि Omega-3। Omega-3 पे हम इसलिए बात करें क्योंकि हम डिजीज़ेस के बारे में बात करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात करना ज़रूरी है जो कि नेचुरल हैं और जिनसे आप अपनी सेहत को इम्प्रूव कर सकते हैं और दवाइयों के बगैर अपनी सेहत को अच्छा कर सकते हैं। दो किस्म के मेन ऑयल होते हैं, फ़िश ऑयल होते हैं और कॉड लिवर ऑयल होता है। और जो फ़िश ऑयल है वो एक्सपेंसिव होता है, दूसरा जो है थोड़ा सा चीप होता है और ये इनके अंदर बहुत ज़्यादा विटामिन्स भी होते हैं आपके कॉड लिवर के अंदर। Omega-3 जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये आएगा कहाँ से? मी आपकी ग़िज़ा के अंदर ये आ सकता है, तो मछली के अंदर बहुत से टाइप की मछलियाँ हैं उनके अंदर ये होता है। वॉलनट्स होते हैं वो उसके अंदर होता है, चिकन और बीफ के अंदर होता है, जो ग्रास फेड, जो भी मुर्गियाँ या बकरे जो और गायें जो है ना जो घास खाती हैं तो उन उनके अंदर जो है ये बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ऑर्गन मीट के अंदर पाया जाता है, लेकिन ज़्यादा नहीं खा सकते क्योंकि कोलेस्ट्रॉल उससे बढ़ता है। और अंडों के अंदर भी बहुत ज़्यादा Omega-3 होता है। फ़िश ऑयल जो है वो आपका उसके अंदर ए एल ए होता है और वो आगे जाके कन्वर्ट हो जाता है डी एच ए और ई पी ए के अंदर। ई पी ए जो है वो सोजिश जो है, इन्फ्लेमेशन है ना, वो ख़त्म करता है आपकी बॉडी में। और इन्फ्लेमेशन जो है वो आपको पता है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और मैंने इस पर वीडियो बनाई है, आप वो लिंक में क्लिक करके देख सकते हैं इन्फ्लेमेशन के ऊपर, सोजिश के ऊपर। जो डी एच ए है वो जो है आपके ब्रेन का, दिमाग का जो फंक्शन है उसको इम्प्रूव करता है और उसको ताकत देता है। इसीलिए हम फ़िश ऑयल जो है वो बच्चों में बहुत ज़्यादा देते हैं क्योंकि ब्रेन का फंक्शन बहुत अच्छा रहता है और मेमोरी भी बहुत अच्छी रहती है। इसलिए फ़िश जो है और ये जो आपकी सारी चीज़ें हैं Omega-3, ये देना उनको ज़रूरी है ताकि उनकी ब्रेन की ग्रोथ भी हो और वो उनकी मेमोरी, याददाश्त भी जो है ना उनकी अच्छी। जो ब्रेन है वो बीस परसेंट डी एच ए से ही बनी होती है, तो इसलिए ये बेसिक्स आपको समझाना बहुत ज़रूरी है।
हमारी अच्छी रहे।
कॉड लिवर ऑयल जो है वो आपकी एज़मा के अंदर और जितनी भी एक खांसी और ये इस तरह की सीने की बीमारियाँ उनके अंदर बड़ा अच्छा रोल है उसका, क्योंकि ये इन्फ्लेमेशन कम करता है और ये बहुत ही अच्छा है।
वो था।
आपकी Omega-3 है उसकी दो टाइप्स थी, दोनों ही जो है आपकी डर्मेटाइटिस, स्किन की जो प्रॉब्लम्स हैं और आँखों की जो आपकी वो है और खुजली खारिश की जो प्रॉब्लम्स हैं उनके अंदर भी आपकी स्किन को, नेल्स को, आपके जितने भी नेचुरल जो चीज़ें हैं उन सबको अच्छा रखता है।
जो सेहत
Omega-3 दिमाग के लिए भी और दिल के लिए बहुत अच्छा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि सेवेंटी परसेंट हमारी पॉपुलेशन डेफिशिएंट है Omega-3, और Omega-3 अगर डेफिशिएंट हो, नहीं हो, कम हो तो फिर क्या क्या हो सकता है।
ड्राई आइज
हो जाती हैं, आपकी आंखें जो हैं उस वो बिल्कुल ड्राई रहती हैं, जिसकी वजह से खुजली खारिश हो सकती है, डर्मेटाइटिस हो सकता है, स्किन की इन्फ्लेमेशन, सोजिश हो सकती है जिसकी वजह से आपको खुजली खारिश और स्किन की बीमारियाँ हो सकती हैं।
ब्लड प्रेशर आपका हाई रह सकता है इसकी वजह से।
एज
एज रिलेटेड जो आंखों में आपके प्रॉब्लम्स होती हैं, मैकुलर डीजनरेशन है वो हो सकती है, घुटनों में और जोड़ों में जितने भी हैं आर्थराइटिस हो सकता है इसकी वजह से, उसको एक ट्रीट करते हैं। फैटी लिवर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उसके भी अगर ये डेफिशिएंट हो तो फैटी लिवर भी होता है। कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन कराता है ट्वेंटी परसेंट, और अगर ये कम होगा तो फिर आपका कैल्शियम भी कम होगा तो आपको हड्डियों में दर्द होगा, जोड़ों में दर्द होगा, ये सारी प्रॉब्लम्स। सोने में भी, नींद में भी आपकी मदद करता है। इसकी कमी जो है अगर हो जाए तो डेफिशिएंसी हो जाए तो नींद भी जो है आपकी ख़राब हो जाती है और नींद भी नहीं आती।
याद
याददाश्त का जैसे ही मैंने आपको बताया कि इसकी डेफिशिएंसी ऐसे आपकी याददाश्त का भी ताल्लुक है और वो भी प्रॉब्लम में आ जाए। अगर ये ऑयल आपने लेना है तो आप अपने मुआलिज से डिस्कस करें, उसके बाद लें, क्योंकि ये जो है काफ़ी एलर्जिक रिएक्शन भी करा सकता है, एलर्जी भी करा सकता है। तो अपने मुआलिज से पहले पता करें, फिर उसके बाद ये फ़िश और ये कोड ऑयल और ये ओमेगा थ्री लें। कुछ लोग जिनके पित्ते का ऑपरेशन हुआ होता है या बाइल का जो है ये निज़ाम ख़राब होता है, उनका जिगर का निज़ाम ख़राब होता है, तो उनको जो है शायद सप्लीमेंट्स लेने पड़ें कुछ एक्स्ट्रा और उसके साथ ये आपको खाना। ये सुपरफिशियली मैंने आपको ओमेगा थ्री के बारे में बताया है कि बहुत ही अच्छी चीज़ है और नेचुरल है, और अगर आप ये जो ग़िज़ा मैंने आपको बताई है उसमें नहीं खा पा रहे तो आप इसको सप्लीमेंट्स में ले सकते हैं और ये सारी चीज़ों को आप प्रिवेंट कर सकते हैं। दिल के लिए भी बहुत अच्छा है, दिमाग के लिए भी बहुत अच्छा है। आपकी और भी कोई क्वेरी हो आप मुझसे आप पूछ सकते हैं D R underscore H H Q पे आ, मैं सब लोगों को जवाब देता हूँ, सब सोशल मीडिया पे अवेलेबल हूँ। और भी कोई आप वीडियो चाहते हैं मैं उस पर वीडियो बना दूँगा आप लोगों के लिए। अपना ख़ास ख्याल रखें, शुक्रिया।